स्टूडेंट तो आज हम सीखेंगे कि Cost Function फॉर्मूले को हम लोग एज ए कोड कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग यहाँ पे सबसे पहले हम लोग नमपाई को यहाँ पे इंपोर्ट कराए, फिर मैटप्लॉटलिब को इंपोर्ट कराए और फिर कुछ एडिशनल चीजें भी इंपोर्ट कराए जिसको हम लोग आगे चेक करेंगे कि इसका क्या इंपॉर्टेंस है इस कोडिंग में, ठीक है। तो जैसा कि हमने linear regression मॉडल में हमने दो वेरिएबल लिए थे एक्स ट्रेन वाई ट्रेन, वैसे यहाँ भी लेंगे और उन्हें एरे के फॉर्म में इंसर्ट करा लेंगे, फिर यहाँ पे फंक्शन को अप्लाई करेंगे, ठीक है, ठीक है। अब यहाँ को फंक्शन को जब ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे एक फॉर लूप चलाई गई है। वो फॉर लूप इसलिए चलाई गई है, देखिए Cost Function यहाँ पे जीरो है, ठीक है। कॉस्ट सम जो जीरो दिखा रहा है वो जे डब्ल्यू है जो स्टार्टिंग में ली जाती है, और यहाँ पे जो फॉर लूप चलाई गई वो फॉर्मूले के बेसिस पे चलाई गई है, ठीक है। क्यों? पहले तो हमने एफ डब्ल्यू बी मतलब वाई डैश ले लिया। वाई डैश क्या था यहाँ पे? वाई डैश वही था जो यहाँ पे एस्टिमेटेड हमने लिया था फॉर्मूले में, ठीक है। और फिर उसके बाद हमने इन दोनों को माइनस किया, फिर उसका स्क्वायर किया, और फिर लास्ट में हमने ये लास्ट में फॉर लूप चलाया, ठीक है। फॉर लूप चलाने का क्या मतलब था? फॉर लूप यही है जो यहाँ पे हमने समेशन यूज किया है, ठीक है। समेशन को ही हमने यहाँ पे कोडिंग में फॉर लूप के थ्रू चला दिया है, ठीक है। तो उसके बाद जब लास्ट में हमारा m तक कंप्लीट हो जाएगा तो जो लास्ट j की वैल्यू आती है Cost Function की, उसको हम लोग क्या करवा लेंगे, रिटर्न करवा लेंगे। फिर प्लॉट इंट्यूशन यहाँ पे एक्स ट्रेन और वाई ट्रेन का दिखाया गया है, ठीक है। कैसे हमारा W को वेरी कराने पे जे डब्ल्यू वेरी करता है। तो जब हम इसे रन कराएंगे तो हमें क्या देखने को मिलेगा, देखने को मिलेगा कि जैसे जैसे हम लोग यहाँ पे J को वेरी करा रहे हैं वैसे वैसे हमारा क्या हो रहा है, कॉस्ट भी वेरी कर रहा है। देख लेते हैं यहाँ पे, यहाँ पे हमने जैसे ही W की वैल्यू चेंज की वैसे ही हमारे यहाँ पे क्या हो गया, J की वैल्यू भी यहाँ पे आ गई, ठीक है। अब हम यहाँ पे थोड़ा और चेंज करते हैं और जैसे ही हमने W को लगभग 300 के करीब रखा वैसे ही क्या हो गया, यहाँ पे W इधर आ गया और उस हिसाब से इसका Cost Function कुछ यहाँ पे आ गया, ठीक है। अब हम लोग W को सबसे कम कर देते हैं, मिनिमम कर देते हैं। तो जैसे हमने मिनिमम किया यहाँ पे क्या आ गया, ये इस वैल्यू के लिए यहाँ पे Cost Function ये दिखा दिया, क्योंकि ये बाउल फंक्शन था। जैसे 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 हम लोग W को वेरी करेंगे वैसे हमारा JW भी वेरी करेगा, जो कि हमने प्रीवियस लेक्चर में देखा भी था, ठीक है। फिर उसके बाद एक्स ट्रेन और वाई ट्रेन को हम लोग ज्यादा ज्यादा डेटा सेट के लिए लेंगे तो हमारा कुछ और भी ग्राफ प्लॉट होगा, ठीक है। तो उसे भी हम लोग देख लेते हैं कि इस कोड से जो हमारे यहाँ पे क्लोज ऑल लिखा हुआ है उसके मदद से हम लोग कैसे और ग्राफ ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे plot matplotlib plt update on click की मदद से हम लोग क्या करेंगे, एक थ्री डी व्यू क्रिएट करेंगे, ठीक है। यहाँ पे हमें एक्स दिया हुआ है, ये x है, ये y है। X और y की मदद से हम यहाँ पे b की वैल्यू निकाल पाएंगे, ठीक है। और b और w, क्योंकि हमें w पहले से पता था और b अब मिल चुका है, तो उसकी मदद से हम लोग क्या करेंगे, कॉस्ट को एस्टिमेट कर सकेंगे। अब ये जो on click, update on click होता है, ये हमें क्या करता है, एक थ्री डी व्यू प्रोवाइड करता है, जिससे हम लोग यहाँ पे कि, किसी भी पोर्शन पे क्लिक करेंगे तो उस W और B के लिए वो कॉस्ट हमें रिप्रेजेंट कर देगा। जैसे कि यहाँ पे ये मैंने क्लिक किया तो इस पोजीशन के लिए, ठीक है, अब इस पोजीशन के लिए यहाँ पे इस पोजीशन के लिए W और B के इस पोजीशन के लिए क्या किया, हमें कॉस्ट दे दिया, ठीक है। W यहाँ पे कुछ ये था, B यहाँ पे कुछ ये था, और यहाँ के लिए हमें ये JW दे दिया, ठीक है। तो इस तरीके से ऑन क्लिक अपडेट का भी हमने यूज देख लिया, ठीक है। अब आते हैं लास्ट में, अब जो हमारे यहाँ पे सोप बाउल होता है, अब जो यहाँ पे हमारा ये सोप बाउल होता है वो हमें क्या करता है, इस तरीके का व्यू जिसे हम लोग कॉन्वेक्स फंक्शन कहते हैं, कॉन्वेक्स फंक्शन, ठीक है, ये कॉन्वेक्स फंक्शन, ठीक है, इस व्यू में हमें रिप्रेजेंट करता है JW की वैल्यू, ठीक है। अब यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे ये हमारा B है, ये हमारा यहाँ पे W है, और ये रिप्रेजेंट कर रहा है JWB, ठीक है। तो ये हमारा कुछ इस तरीके का एक व्यू रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। तो ये रहा हमारा आज का कोडिंग, ठीक है, जिसमें हमने सीखा कि Cost Function Formula को कैसे हम लोग सबसे पहले, ठीक है, W के साथ वेरी कराते हैं, ठीक है, यहाँ पे W के साथ वेरी कराते हैं, ठीक है। फिर हमने सीखा कि JWB को किस तरीके से हम लोग ग्राफ में प्लॉट करते हैं, ठीक है। तो ये हमारा लेक्चर था आज का, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।